इस्राइल पर एक नई मुसीब़ तूट पड़ी है इस्राइल के साथ वही होने जा रहा है जिसका उसे डर था क्योंकि एरान से एक ऐसी खबर आई जिसने अमेरिका तक को डरा दिया है बहुत डरा दिया है इरान ने एक ऐसा कदम उठाया जिसे लेकर गाजा के युद्ध का फैसला पलट तो इसरेल ऐसे काउंटर करेगा इसरेल को यकीन हो गया है कि इरान ने एटम भम बना लिया है अब उसके पास खुद को बचाने के लिए यही मिसाइल डिफेंस सिस्टम है ये है इस्रेल का एरो मिसाइल डिफेंस सिस्टम ये हमेशा तभी एक्टिव होता है जब इस्रेल पर लॉंग रेंज मिसाइल से हमला होता है एरो सिस्टम ने इस्रेल को यमन से फायर की गई बैलेस्टिक मिसाइल से बचाया लेकिन क्या ये सिस्टम अब इरान के अचम भंब से बचा पाएगा? क्योंकि इरान को लेकर खबर बहुत खतरनाक है और इसका सबसे बड़ा खत्रा इसरेल को सता रहा है पूरे इसरेल में परवानो भंब का सायरन बचने लगा है चाहे वो राजधानी तेल अवीग हो या फिर हाइपा या फिर कोई और इसरेली शहर इस वक्त हमास के रॉकेट से ज़ादा खौफ इरान की मिसाईल का है क्योंकि अब उसमें परवानो बंब भी फिट हो सकता है अमेरिका दावा कर रहा है कि इरान के पास अब इसरेल तक पहुचने वाली मिसाईल भी है और उसमें लगाने के लिए एटम भंब इरान के परमाणू ठेकानों को लेकर IAEA यानी अंतराश्विय परमाणू उर्जा एजेंसी की एक बहुत ही सीक्रेट रिपोर्ट ने इसरेल और अमेरिका को बहुत ज्यादा डरा दिया है IAEA की सीक्रेट रिपोर्ट में दावा किया क्या है कि इरान ने 60 प्रतिशत तक समवर्धित यूरेनियम एकठा कर लिया है अब कहा जा रहा है कि बहुत जल्दी इरान इससे 3 एटम भंब बना सकता है इरान का यूरेनियम का स्टॉक 6 किलो 700 ग्राम से बढ़कर 128 किलो तक महुच गया है एक पर्माणो भंब बनाने के लिए यूरेनियम का 90 प्रतिशत तक समवर्धन करना जरूरी है और दावा किया जा रहा है कि इरान ने 60 प्रतिशत तक समवर्धन कर लिया है हलाकि 90 प्रतिशत तक समवर्धन करने और बंब बनाने में उसे कई महीने लग सकते है यानि इरान अब पर्माणो बंब बनाने के बहुत करीब है ऐसे दावे इसरेल और अमेरिका लगातार करते रहे है इसरेल ने हमेशा कहा है कि वो इरान को पर्माणो बंब नहीं बनाने देगा अमेरिका भी इरान के पर्माणो कारिक्रम को लेकर इसरेल की हां में हां मिलाता आया है इस वक्द पूरा पश्यमेशिया बहुत बड़े युद्ध के बीच सो लग रहा है इरांग से लेकर इज्रैल और तुर्की से लेकर सौधिय अरब घाज़ा पट्टी में हो रही बंबारी में पूरे अरब वर्ल को बारूद के टेर पर बैठा दिया है अब पर्माणू बंब को लेकर इरांग वाले खत्रे ने इस्रैल और अमेरिका का डर्वाला मीटर रेड लेबल पर ले आया है इस कांटे पर एतना प्रेशर है कि ये कभी भी वर्ल्ल वार बनकर तूट सकता है क्योंकि इरां कह चुका है कि उसके पास ऐसी मिसाइल है जो लाँच होने के 400 सेकंड के अंदर इसरैल पर जाकर तबाही मचा सकती है इरां अब हाइपरसोनिक मिसाइल तयार कर चुका है उसकी बलेस्टिक मिसाइल को इसरैल आरन डूम से नहीं किरा सकता और इरां का दावा है कि इसरैल हो या फिर अमारिका का मिसाइल डिफेंस सिस्टम उसकी मिसाइल के खिलाफ कोई दीवार काम नहीं करेगी इस स्वक्त इरां के परमाणू कारेक्टरम को लेकर जो खबरे हैं उसे लेकर सबसे सीक्रेट परमाणू अट डे बर सबकी नजरे हैं अभी इरां ने छे स्पॉर्ट पर नियोप्लियर रेक्टर लगाये हुए लेकिन इन में से दो एहम साइट है पहली जगह है नतांस और दूसरी जगह है फोडो यहां है अंडर्ग्राउं नियोप्लियर साइट जहां इरां सबसे ज्यादा गुडवत्ता के यूरेनियम सम्वर्थन करता है ज्यादा बहतर पॉलिटी यानि बं बनाने के लिए बहतर यूरेनियम इरान के परवाणू प्रोजेक्ट की प्रोग्रेस रिपोर्ट के तौर पर सैटलाइट तजवीरें भी जारी हो चुकी है ये नतान्ज न्यूक्लियर साइट की 2002 की तजवीर है 2002 से 2020 तक इस साइट का इरान ने बहुत विस्तार किया है वहीं फोडो वाले न्यूक्यर साइट की पहली सैटलाइट तजवीर 2009 में सामने आई थे यहां भी 2002 से 2020 तक इरान ने काफी काम आगे बढ़ाया है दावा किया जाता है कि इरान सबसे अधिक यहीं योरेनियम संवर्थित कर रहा है इरान के पास अभी एटम बम नहीं है यह बाग तो पुखता तोर पर अमेरिका भी मानता है लेकिन इसरेल के पास एटम बम है इससे कोई इनकार नहीं करता दावे के मताबिक आज की तारीख में इसरेल के शांत रेकिस्तान में नेगेव परमाणू रिसर्च सेंटर है जहां ताखतवर हथियार बनाने का काम किया जाता है स्टॉक होम इंटरनाशनल पीस रिसर्च इंस्ट्यूट के मताबिक इसरेल के पास करीब 90 परमाणू बम है जो पूरे पश्चिम एशिया को पिगली हूई बेत में तबदील कर सकते हैं घाजा में बंबारी के तोरा इसरेल के मंक्री परमाणू बम इस्तिमाल करने की भी सला थी जिसे बाद में नेतन्याहो ने खारिश कर दिया लेकिन इसी बयान से साफ हो जाता है कि इस्रेल जिस्पम को चुपाने की कुशिश कर रहा है वो भी दुनिया के लिए बड़ी तबाही की बचा बन सकता है और बीरान के परमाणू का रिकम को लेकर ये दुश्मनी और खतरनाफ हो जाती है एएसरेल एक दूसरेक के सबसे बड़े दुश्मन है दोन एक रुश्मने इस्राइल एक बड़े के सबसे बड़े दुश्मने है दोनों एक दूसरे को मिटाने की धम्तियां देते है इस्राइल को लेकर इरान बहुत आक्रामक रहा है और उसे नक्षे से मिटाने की बात भी करता रहा है यही हाल इस्राइल का है जिसके निताओं ने भी परमाणू धम्तियां देनी शुरू कर दी है घाजा में युद्ध के बीच अब वर्ल वार का खत्रा लगातार बना हुआ है जिसमें इस्रेल और इरान दो बड़े कैम्प मनकर उभर सकते हैं वैसे रूस और योकरेन के युद्ध की वज़े से इरान की ताकत का डंका पूरी दुनिया में पहले ही बच चुका है इरान के ड्रोन पूरी दुनिया में मश्रूर हो चुके हैं और अब उसकी मिसाइल टेक्मलोजी को भी इरान और इस्रेल अपने लिए बहुत बड़ा खत्रा मानते हैं इरान अब अपनी इसी ताकत को दिखा कर अमेरिका और इस्रेल दोनों को चैलेंज कर रहा है हना कि इस्रेल से पहले उसने अमेरिका की फौजी अड्डों को अपने टार्केट पर ले लिया है इरान के आसपास अमेरिकी सेना के कई मिलिटरी बेस हैं और इनमें कुल 40,000 से ज़ादा अमेरिकी सेनिक तैना थे इसमें कोवैर्ट में 10 सेन अड्डे हैं और यहां अमेरिका के 13,000 से ज़ादा सेनिक हैं बहरीन में अमेरिका ने 12 अड्डे बनाये हैं और यहां उसके 3700 से ज़ादा फौजी तैना थे सौधी अरब में अमेरिका के 10 मिलिटरी बेस हैं यहां 3000 अमेरिकी सेनिक तैना थे ओमान में अमेरिका के 6 अड्डे हैं यहां उसके 600 सेनिक तैना थे सैयोक्त अरब अमिरात में अमेरिका के 3 अड्डे हैं और यहां उसके 5000 सेनिक तैना थे कदर में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी वीस है और यहां 13,000 अमेरिकी सैनिक रखे गए हैं यह वो देश हैं जहां से इरान बहुत ज्यादा करीब है यही वज़े है कि इरान अब अमेरिका को इस इलाके में बरदाश्ट नहीं करना चाहता क्योंकि उसे लगता है कि अमेरिका इन ही अट्डों से उस पर नसर रखता है और यही से वो कभी भी इरान के नियोप्लियर अट्डों पर हमला कर सकता है ऐसा इसलिए क्योंकि खाड़ी देशों में अमेरिका के जितने भी अट्डे हैं वहाँ उसके बहुत ही खतरना खथियार तैनाथ रहते हैं यहां अमेरिका का F-16 भी है, F-15 भी है, F-18 भी तैनाथ है और मौके मौके पर F-22 और F-35 जैसे Stealth Fighter भी अमेरिका यहां तैनाथ करता रहता है इसमें इरान के लिए सबसे बड़ा खतरा है कतर का अल-उदैद एयर बेस जो पूरे पश्ची मेशिया में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी बेस है यहां अमेरिका के अलावा प्रेटन के रोयल एयर फोर्स भी तैनाथ है दूनों देशों के यहां करीब डेड़ सो फाइटर जेट और बाकी विमान और ढून तैनाथ रहते हैं यहीं से अमेरिका पूरे पश्ची मेशिया पर नज़र रखता है यही वज़े है कि इरान ने अब अमेरिका को वानिंग देनी शुरू कर दी है और इस बार अमेरिका इरान की धंकियों को हलके में नहीं ले सकता इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज्यादा अक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागर तक जितना भी इलाका है यहां इरान का खास दबदबा रहता है अमेरिका के नौ सेना यहां तैनात रहती है लेकिन इरान पर नजरे रखना और किसी भी वक्त युद्ध के लिए तैयार रहना उसके लिए जरूरी होगे है